नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS channel में। सबसे पहले आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। और आप लोग पटाखों का थोड़ा कम यूज कीजिए और इको फ्रेंडली दिवाली मनाने की कोशिश कीजिए। वायु प्रदूषण और जैसे ध्वनि प्रदूषण कम से कम हो, इस चीज़ का आप अच्छे से ध्यान रखें। आइए देखते हैं, आज मेरा बिहार पे दूसरा वीडियो है। इसमें आज हम देखेंगे बिहार के भौतिक विभाजन के बारे में। बिहार के भौतिक विभाजन में हम देखेंगे कि कैसे कैसे दरअसल किसी भी राज्य की या कहीं किसी देश की दो तरीके से डिवीजन किया जा सकता है। एक होता है उसका राजनीतिक विभाजन, एक होता है भौतिक विभाजन। जैसे हम लोग राजनीतिक विभाजन के अंतर्गत जिले वगैरह पढ़ते हैं कि ये जिला है, जिलों को डिवाइड कर देते हैं, उसका राजनीतिक होता है, पॉलिटिकल मैप जिसको हम बोलते हैं। एक होता है फिजिकल मैप। फिजिकल मैप में कोई सीमाएँ जो होती हैं वो किसी झील, नदी, झरने या कोई मैदानी क्षेत्र है, पठारी क्षेत्र है, इन सभी के आधार पर उसका हम जब डिवीजन करते हैं तो उसको हम भौतिक विभाजन या Physical डिवीजन कहते हैं। तो उसके अंतर्गत हम बिहार के बारे में लेकर के आए हैं। बिहार के हम इस इस वीडियो में भौतिक विभाजन देखेंगे कि कौन कौन सी भौतिक स्थलाकृतियां जिनके आधार पर भी बिहार का विभाजन किया जा सकता है। आइए देखते हैं बिहार के बारे में। तो बिहार के सबसे पहले बता दूं, पीछे मैंने एक बिहार का मैप बनाया है। बिहार के मैप में मैंने जो भौतिक रूप से विभाजन किया जा सकता है उसको मैंने बताया है। सबसे पहले मैं बता दूं कि बिहार को भौतिक रूप से तीन पार्ट में डिवाइड किया जा सकता है। एक उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र मतलब शिवालिक के जो दक्षिणी हिस्सा है वो आ जाएगा, फिर एक मध्यवर्ती मैदान आ जाएगा और दक्षिण का पठारी क्षेत्र आ जाएगा। बिहार और उत्तर प्रदेश की समानताएं यही हैं कि एक प्रकार से हम ये कह सकते हैं दोनों लगभग जो गंगा का मैदानी क्षेत्र है जैसे बिहार में वैसे उत्तर प्रदेश में भी है। दक्षिण का पठारी क्षेत्र हम लोग उसमें ही पढ़ते हैं, दक्षिण का पठारी क्षेत्र इसमें पढ़ेंगे। इसमें भी हम थोड़ी बहुत यहाँ पे भी हम देखेंगे तराई की बेल्ट आपको यहाँ पे भी थोड़ी बहुत दिखेगी और हम लोग उत्तर प्रदेश में पढ़ते हैं। बस बशर्ते उत्तर प्रदेश में पर्वतीय क्षेत्र नहीं पढ़ते हैं, इसमें हमें पर्वतीय क्षेत्र भी पढ़ना है। उत्तर का जो पर्वतीय क्षेत्र है उनके बारे में देखेंगे, कौन कौन सी श्रेणियाँ वगैरह यहाँ पे पड़ती हैं उनके बारे में देखेंगे। तो तीन पार्ट में मैंने बताया, जैसे सबसे पहले उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, फिर मध्यवर्ती मैदानी क्षेत्र, फिर दक्षिण का पठारी क्षेत्र। तो एक एक को शुरुआत लेंगे। आइए देखते हैं पहले ये चीज़ें बनी कैसे हैं। आइए पूरे भारत के मैप में पूरी तरह अच्छे से समझेंगे तब बिहार भी आपको अच्छी उसी तरीके से समझ में आ जाएगा। तो मान लीजिए जैसे मैंने बताया तो प्रश्न बिहार में कुछ इस तरीके से आ सकते हैं। सबसे ऊपर है हिमालय। हिमालय जब नहीं था तब हिमालय की जगह पे एक सागर हुआ करता था जिसको बोलते हैं टेथिस सागर। टेथिस सागर। तो टेथिस सागर में जब कोई, मैंने बताया जैसे जब कोई पर दो टेक्टोनिक प्लेटें होती हैं, जब प्लेटें टकराती हैं तो उनका जो बीच का हिस्सा होता है जब टकराने की वजह से तो ऊपर की ओर उठ जाता है। तो उसी तरीके से सागर था टेथिस सागर, जब दोनों प्लेटें मतलब एक थी यूरेशियन प्लेट, एक इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट, जब दोनों प्लेटें एक दूसरे से टकराई तो उसका बीच का हिस्सा जो था वो ऊपर की ओर उठ गया। बीच का हिस्सा ऊपर की उठ करके हिमालय बन गया। लेकिन हिमालय की भी क्या थे, बनने की प्रक्रिया में कई चरण थे। अगर हम देखेंगे हिमालय में सबसे पहले आप देखेंगे तो ट्रांस हिमालय, ट्रांस के बाद फिर बृहद हिमालय, बृहद के बाद मध्य हिमालय, मध्य के बाद शिवालिक हिमालय। तो मतलब हिमालय की सबसे दक्षिणतम श्रेणी शिवालिक है और उसी दक्षिणतम श्रेणी से आपको देखेंगे तो कुछ श्रेणियां आपको उसमें से बिहार में भी नजर आएंगी। तो वो किसका हिस्सा है, हिमालय का हिस्सा है। लेकिन किस हिमालय का, दक्षिण हिमालय के शिवालिक श्रेणी का हिस्सा है। मतलब शिवालिक के अंतर्गत उसको हम पढ़ेंगे। शिवालिक में भी उसको हम डिवीजन करेंगे कैसे कैसे हैं। सबसे पहले ये याद रखिए, तो सबसे पहले आपको समझ में आया कि हिमालय बना, हिमालय बनने के बाद में जब धीरे धीरे नदियां जो थी अपने साथ अवसाद ला करके जमा करती हुई चली गई, उससे क्या हुआ, जलोढ़ के मैदान का निर्माण हुआ। क्या, किसका निर्माण होता है, जलोढ़ के मैदान का निर्माण हुआ। तो सबसे पहले क्या बना, सबसे पहले पर्वतीय क्षेत्र, पर्वतीय क्षेत्र के बाद जलोढ़ का मैदान, जलोढ़ के मैदान के बाद में जो मैंने बताया कि ये जो भारत था ये इस तरीके से मूवमेंट कर रहा था। तो जब ये मूवमेंट किया तो क्योंकि ये पठारी हिस्सा था, टकराया, तो टकराने से क्या वह हिस्सा ऊपर की ओर उठ गया, तो ये क्या था, पठारी क्षेत्र ही था। तीन पार्ट में मैंने बताया, पर्वतीय क्षेत्र, मध्यवर्ती मैदान और पठारी क्षेत्र, तीन पार्ट में इसको हम पढ़ते हैं। अगर जो आप इसके बारे में विस्तृत जानकारी चाहते हैं तो आप मेरे भारतीय भूगोल के अंतर्गत आप भारत का भौतिक विभाजन देख लीजिएगा वीडियो, आपको भी अच्छा समझ में आ जाएगा। लेकिन बिहार के पर्पज से फिलहाल आपको इतना ही जानना जरूरी है। आइए देखते हैं इसमें कैसे कैसे डिवीजन करेंगे। तो बिहार किसका हिस्सा है? बिहार जो था पहले टेथिस भूसन्नति का हिस्सा है, या कहें कि जब बिहार के उत्तरी जो गंगा का मैदान जब नहीं था तो वहाँ पे क्या था, टेथिस सागर था। तो ये सब फैक्ट है, आपको इन सब परीक्षाओं में हमको इनसे भेंट हो सकती है, कैसे कैसे डिवीजन वगैरह किया गया है, सबसे पहले कौन है, मध्य में कौन है, कैसे कैसे है। तो सबसे पहले हम उत्तर का क्षेत्र पढ़ेंगे, फिर मध्यवर्ती मैदान की ओर आते हैं। तो जो उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र है उसमें आप देखेंगे तो पूर्वी चंपारण जो जिला है आपको यहीं पे ही आपको देख, पश्चिमी चंपारण, पश्चिमी चंपारण में आपको देखने को चीज़ें मिलती हैं, जो पहाड़ियाँ वगैरह आपको देखने को मिलेगी। मतलब आप देख कह सकते हैं कि शिवालिक की झलक आपको एक हल्की सी देखने को मिलती है पहाड़ियों के रूप में, छोटी छोटी पहाड़ियाँ, बहुत बड़ी नहीं है लेकिन फिर भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। उत्तर से दक्षिण पहाड़ियों का क्रम भी पूछा जा सकता है, कौन सी नेपाल से बॉर्डर बनाती है, ऐसे प्रश्न भी मिल सकते हैं। तो सबसे पहले सोमेश्वर श्रेणी, सोमेश्वर श्रेणी को हम देखेंगे तो 874 मीटर इसकी ऊंचाई है। सोमेश्वर, यहाँ पे सोमेश्वर का एक किला बना है जो बिहार की सबसे ऊंची श्रेणी है, सोमेश्वर श्रेणी। तो सोमेश्वर श्रेणी है जो बिहार और नेपाल की सीमा भी बनाती है, इससे होकर के आप नेपाल से जा भी सकते हैं, रास्ते वगैरह भी यहाँ पे स्थित हैं। तो फिर दून घाटी या हरदा घाटी जिसको बोलते हैं, तो ये भी ये दूसरे नंबर के, मतलब सबसे ऊपर सोमेश्वर, सोमेश्वर हुआ हरदा घाटी या दून घाटी, फिर उसके नीचे रामनगर दून है। तो दून का मतलब यहाँ पे एक मैदानी है, पठारी क्षेत्र या पर्वतीय क्षेत्र हम पढ़ सकते हैं। जैसे आप जानते हैं कि जैसे देहरादून है, दून का मतलब एक प्रकार से कह सकते हैं पर्वतों के बीच के हिस्से, जो छोटे छोटे पर्वत निम्न श्रेणी की पहाड़ियाँ उनको हम बोलते हैं। तो जैसे रामनगर दून है और दून घाटी है। तो इन सबको उत्तर दक्षिण क्रम हम देखेंगे तो सबसे पहले पड़ेगा सोमेश्वर श्रेणी, सोमेश्वर श्रेणी के बाद दून घाटी, दून घाटी के बाद रामनगर दून, तीन श्रेणियाँ यहाँ पे पड़ती हैं। और ये याद रखिएगा कि जो नेपाल से सीमा बनाती है वो सोमेश्वर श्रेणी नेपाल से सीमा बनाती है, और इसकी जो भारत नेपाल की सीमा जो बनाती है सोमेश्वर श्रेणी, तो वो कितने 60 किलोमीटर की सीमा बनाती है। तो इसका मतलब है बिहार में पर्वत पाए जाते हैं, हाँ हिमालय की कुछ झलकियाँ आपको देखने को मिलती हैं। तो ये चीज़ें हो गई, आप याद रखिएगा इन चीज़ों को। फिर आते हैं मैदान के क्षेत्र में, करीब 95% का हिस्सा जो मध्यवर्ती पूरा क्षेत्र पूरा मैदान ही मैदान है, क्योंकि आप जान रहे हैं उत्तर के जो भी भारतीय क्षेत्र राज्य सब मैदानी क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। उनमें से बहुत बड़ा भूखंड जो है वो बिहार के पास भी है। तो बिहार में हम देखेंगे तो इसमें से एक बीचवर्ती नदी बहती है जिसको हम बोलते हैं गंगा नदी। क्या है? गंगा नदी बहती है। जो गंगा नदी बहती है तो गंगा नदी का जो इसको क्या करती है, बीच से दो पार्ट में डिवाइड कर देती है। ऊपर का हिस्सा उत्तरी गंगा का मैदान, नीचे का हिस्सा दक्षिणी गंगा का मैदान। तो ये दो चीज़ें याद रखिएगा, उत्तरी गंगा और दक्षिणी गंगा। मतलब पर्वतीय क्षेत्र को तीन पार्ट में, मध्यवर्ती मैदान को दो पार्ट में, उत्तरी गंगा दक्षिणी गंगा का मैदान। अब देखते हैं मैदान बने कैसे हैं, क्या क्या इनकी क्वालिटी है। तो सबसे पहले देखते हैं, मान लीजिए जैसे मान लीजिए जैसे कि ये कोई पर्वतीय क्षेत्र है, पर्वतीय क्षेत्र से जब नदियां निकलती हैं तो नदियां क्या करती हैं, अपने साथ कुछ अवसाद लेकर के आती हैं। जब पर्वत से मान लीजिए जब पर्वत से जब नदियां निकलेंगी तो सीधी बात है पर्वतों को तोड़ेंगी। जब पर्वतों को तोड़ेंगी तो उसके छोटे छोटे कंकड़ पत्थर भी टूट करके नीचे गिरने लगेंगे। तो क्षेत्र क्या कहलाता है, भांवर क्षेत्र कहलाता है। क्या कहलाता है, भांवर क्षेत्र। भांवर क्षेत्र में जब बड़े बड़े पत्थर हैं, इनमें नदियां क्या होती हैं, विलुप्त सी हो जाती हैं। उस उसके बाद में जब नदियां दिखने लगती हैं तो उसको हम तराई का क्षेत्र बोल देते हैं। तराई मतलब काफ़ी नमी वाला क्षेत्र होता है, तराई का क्षेत्र। और उसके बाद में जब नदी निकलती है, एक मुख्य रूप में आती है, तो नदी का एक अपना रास्ता होता है। लेकिन जब बात उसके बाद की आती है तो नदी में जगह जो बाढ़ आती है तो बाढ़ के हिस्से में जब जब नदी में बाढ़ आएगी तो क्या होगा, जब बाढ़ आएगी तो वहाँ पे नई जलोढ़ मिट्टी आ जाएगी। तो जलील जो नई जलोढ़ मिट्टी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, खादर बोलते हैं। जो पुरानी होती है उसको बांगर बोलते हैं। मतलब कि सीधे सीधे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि जिस क्षेत्र में बाढ़ का पानी पहुंच जाता है उसको हम बोलते हैं खादर, जहाँ नहीं पहुंच पाता उसको हम बोलते हैं बांगर। तो ये आप देखने को मिलेगा आपको उत्तरी गंगा के मैदान में बाढ़ प्रभावित क्षेत्र है। उत्तरी गंगा का मैदान किससे प्रभावित है, बाढ़ से प्रभावित है। यहाँ पे आपको मतलब एग्जाम परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है उत्तरी गंगा मैदान किसके लिए जाना जाता है, तो बाढ़ के लिए जाना जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे तो बहुत सी नदियां हैं, चाहे वो आप ले लीजिए, चाहे घाघरा नदी ले लीजिए, चाहे घाघरा के बाद चाहे गंडक ले लीजिए, कोसी ले लीजिए, महानंदा ले लीजिए, बागमती जैसी नदियां जो उत्तर बिहार के मैदान से निकलती हैं। जैसे इनकी ढलान कुछ ज़्यादा इस तरीके से है कि मतलब कि नदी ऊपर से हिमालय क्षेत्र से निकल करके जो नीचे की ओर आती हैं तो पानी की रफ्तार जो होती है काफ़ी तेज जाती है और उसको जगह उतनी नहीं मिल पाती, इसलिए वो मैदानी क्षेत्र में बहने लगती है। उससे क्या होता है, ये पूरा क्षेत्र बाढ़ प्रभावित हो जाता है। जानते हैं कोसी को हम बिहार का शोक के नाम जानते थे, खैर अब नहीं जानी जाती, लेकिन प्रश्न परीक्षा में आ सकता है बिहार का शोक किसको, कोसी नदी को हम बोलते हैं। तो ये वाला क्षेत्र जो है बाढ़ से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित रहता है। तो जैसे मैंने बताया कि वो नदियाँ जब बहती हैं तो अपने साथ अवसाद लेकर के आती हैं, अवसादों से क्या होता है, मैदान का निर्माण होता है। तो जो अवसादों से मैदान का जो निर्माण हुआ है उसको हम बोलते हैं गंगा का मैदान। तो ये तो आप समझ गए होंगे। फिर दक्षिणी गंगा के मैदान में हम ले लेंगे तो दक्षिणी गंगा के मैदान जो है, उत्तरी गंगा का मैदान बाढ़ के लिए, दक्षिणी गंगा का मैदान सूखे के लिए जाना जाता है। क्योंकि दरअसल नीचे का जो पूरा पोर्शन आप देख रहे हैं, यहाँ से जो भी नदियाँ निकलती सब मौसमी होती हैं, बरसाती नदियाँ हैं। बरसात है तो पानी है, नहीं तो फिर क्या सूखा पड़ जाएगा। सूखा पड़ेगा तो सीधी बात है यहाँ पे फिर काफ़ी ज़्यादा सूखे की स्थिति बन जाएगी। तो यहाँ पे छोटी छोटी नहरें वगैरह निकाल करके सिंचाई वगैरह की जाती है, लेकिन आप मुख्य रूप से जानिए कि ये वाला क्षेत्र काफ़ी सूखे के क्षेत्र में आता है। तो यहाँ से नदियाँ देखेंगे तो आप यहाँ से निकलती है सोन नदी, काफ़ी फेमस सोन नदी है जो निकलती है मध्य प्रदेश से अमरकंटक से निकलती है और उसके बाद में आप देखेंगे इससे यहाँ से होते हुए फिर चली जाती पटना के पास में आप ये गंगा नदी में मिल जाती है। तो ये नदी वैसे तो इसमें पानी रहता है, लेकिन नॉर्मल में आप देखेंगे तो सूखी सूखी सी रहती है। और आप देखें पुनपुन जैसी नदियाँ भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। खैर हम नदियों के वीडियो में आपको बताएंगे कि कौन कौन सी नदी कैसे कैसे है, उसके बारे में आपको नदियों के वीडियो में बताऊंगा। तो फिलहाल आप इतना याद रखिए, दक्षिणी गंगा का मैदान जो है वो सूखे की स्थिति इसमें रहती है। दरअसल आप इस मैदानी क्षेत्र को देखेंगे तो आपको देखने को पैटर्न कुछ ऐसा नजर आएगा कि उत्तरी गंगा के मैदान का जो स्लोप है, मतलब कि जो उसकी ढाल है, वो कुछ इस तरीके से है, मतलब कि दक्षिण पूर्व की ओर है, दक्षिण पूर्व की ओर इसकी ढलान है। और जब इसके मैदान की देखेंगे तो उत्तर पूर्व की ओर है। और आकर के अंत में जो मेन घाटी के तौर पर देखेंगे तो गंगा का जो क्षेत्र है, ये पूरा पानी इसमें बहता चला जाता है। तो जितनी भी नदियां का पैटर्न आपको देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके से मिलेंगी और गंगा से होते हुए फिर चली जाएंगी। तो ये वाला क्षेत्र समझ में आ गया होगा आपको कैसा है, सूखे के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अब हम बात करेंगे दक्षिण के क्षेत्र में। दक्षिण के क्षेत्र में हम देखेंगे तो यहाँ पे जान है जैसे झारखंड अलग हो गया था तो यहाँ पे क्या था, पठार था, जिसको हम बोलते थे कौन सा, छोटा नागपुर का पठार। खैर छोटा नागपुर के पठार में भी रांची का पठार, हजारीबाग का पठार, कोडरमा का पठार, छोटे छोटे डिवीजन किए गए, लेकिन मुख्य एक पठार जो हमें देखने को मिलता है छोटा नागपुर का पठार है। तो छोटा नागपुर के पठार का जो उत्तरी सीमा है वो आपको बिहार के कुछ दक्षिणी जिलों में आपको देखने को मिलेगी। जैसे कैमूर को आप ले लीजिए, इन क्षेत्रों में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको विंध्याचल की भी श्रेणियाँ आपको कुछ देखने को मिलेंगी और यहाँ पे भी कुछ है छोटा नागपुर पठार के भी कुछ क्षेत्र आपको देखने को मिलते हैं। तो कहने का मतलब ये दरअसल छोटा नागपुर के पठार जो है खनिज संपदा से आप जानते हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा रूर प्रदेश, जर्मनी की रूर नदी के नाम से रूर प्रदेश ही बोलते हैं छोटा नागपुर के पठार को। तो उसी के दृष्टि से हम देख सकते हैं कि जो बिहार के जो जितने भी खनिज के क्षेत्र हैं वो सब दक्षिणी क्षेत्र में ही पाए जाते हैं, क्योंकि ये क्या छोटा नागपुर का उत्तरी विस्तार है। और उत्तरी विस्तार होने की वजह से यहाँ पे खनिज के भंडार वगैरह पाए जाते हैं। बाकी के बिहार में कुछ खास खनिज के क्षेत्र आपको नहीं मिलेंगे, लेकिन जो दक्षिणी क्षेत्र में आपको मिलेंगे। तो उसमें पहाड़ियाँ वगैरह हम देख लेते हैं। तो एक यहाँ पे पड़ती है कैमूर की पहाड़ी। कैमूर पहाड़ी फेमस है, याद रखिएगा। अब इसकी दिशा आप देख सकते हैं किस बिहार के किस तरफ है, तो दक्षिण पश्चिम की ओर पड़ती है। उसके बाद में नीचे की ओर आएंगे तो राजगीर की पहाड़ियाँ, गिरियक पहाड़ियाँ आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगी। और उसके बाद में आप देखेंगे तो इस तरह राजमहल की पहाड़ियाँ देखने को मिलती हैं, राजमहल की पहाड़ियाँ। तो ये तो चीज़ें हो गई बिहार के भौतिक विभाजन में। तो आप ये आपको देखने को मिलेगी। अगर हम बिहार को इस तरीके से बनाएं तो सबसे पहले आपको देखने को मिलेगा पर्वतीय क्षेत्र, पर्वतीय क्षेत्र के बाद मैदानी क्षेत्र, मैदानी क्षेत्र के बाद फिर दक्षिण का पठारी क्षेत्र। तो कहने का मतलब ये सबसे ऊंचा है, फिर मध्यवर्ती मैदान नीचा है, मध्यवर्ती मैदान का पठारी क्षेत्र है, तो पठारी क्षेत्र भी ऊंचा है। तो कुछ इस तरीके से मिलेगा, सबसे पहले ये ऊंचा, ऊंचे के बाद नीचा, नीचे के बाद फिर हल्का सा ऊंचाई। तो पूछ लिया जाए कि अगर जो भारत मतलब कि बिहार के भौतिक विभाजन में सबसे ऊंचाई वाला क्षेत्र कौन सा है, तो उत्तरी क्षेत्र सबसे ऊंचाई वाला है। सबसे निम्नतम क्षेत्र कौन सा है, तो सबसे निम्नतम क्षेत्र मध्यवर्ती गंगा का मैदान है। और सबसे, या पूछ रहे तीनों में से किसकी ऊंचाई ज़्यादा है, जैसे मैंने ऑप्शन में दे दिया कि निम्नलिखित में से किसकी ऊंचाई सबसे ज़्यादा है, उत्तरी गंगा का मैदान, दक्षिण गंगा का मैदान, या कहें कि दक्षिण का पठारी क्षेत्र। तो आप सीधे बताते हैं पठारी क्षेत्र, क्योंकि अगर जो ऑप्शन में वो नहीं है तो फिर यही ऊंचा है, क्योंकि मैंने बताया सबसे ऊंचाई पर ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये। तो ये था बिहार का भौतिक विभाजन। मैं उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। तो ये रहा भौतिक विभाजन। तो ये भी ये चीज़ और याद रखिएगा, मुझे याद आ गई है कि बिहार का जो ये स्लोप है ये हर छः सेंटीमीटर के आसपास है, एक किलोमीटर में क्या होता है ये इसका जो डिस्टेंस होती है, मतलब कि ढलान इसकी तरफ बढ़ती चली जाती है। खैर वो फैक्ट है, आगे मैं इनके बारे में चर्चा करूंगा जो भी फैक्ट वगैरह होंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आए होंगी। एक बार दोबारा आपको दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं, आपकी दिवाली अच्छे से हो मैं आपसे उम्मीद करता हूँ, और पूरी NewUTKARS IAS टीम की ओर से आपको दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।